हाय स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? अगेन आप सबके लिए एक शानदार वीडियो जिसमें हम बात करेंगे तीन latest scholarship के बारे में। वो scholarship जो ट्वेल्थ पास आउट ग्रेजुएट सभी के लिए आ रही है। ऑल ओवर इंडिया से अलग अलग यूनिट और अलग अलग जो है ग्रुप वाइज ये आपकी scholarships आ रही हैं। अगर आप सभी एक स्टूडेंट हैं तो याद रखिएगा ये scholarship आपको एक लैपटॉप के लिए, एजुकेशन हेल्प के लिए या आपके करियर के लिए बहुत बड़ी मदद कर सकती है। तो जो बच्चे चाहते हैं कि उन्हें scholarship मिले, इस वीडियो को एंड तक देखना। Scholarship काफ़ी बड़े बड़ी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से है, ठीक है। सबसे पहले जो scholarship आती है वो ब्लू स्टार कंपनी की तरफ से है। ब्लू स्टार का आपने एसी देखा होगा, तो उसी का ही जो फाउंडेशन है वहाँ से ये पर्टिकुलर scholarship आ रही है। लास्ट वाली स्पेशल कैटेगरी के लिए है, तो वो वाली ज़रूर से देख लेना। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं और तीनों scholarship के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एक बार जाके अप्लाई ज़रूर करें। ये मत सोचें कि आज तक आपको scholarship नहीं मिली तो अब नहीं मिलेगी। लक कभी भी काम कर सकता है। पचहत्तर हज़ार से दो लाख तक की scholarship रहती है, तो आप फ़ायदा उठा लो और वीडियो को एंड तक देख लो। और जो आए हैं नए चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि latest scholarship आपको यहीं मिलेगी सबसे पहले देखने के लिए। लेट्स सी गाइस, सबसे पहले जो scholarship है वो ब्लू स्टार फाउंडेशन की तरफ से आ रही है। हमारे स्टूडियो में जो एसी लगा हुआ है वो भी ब्लू स्टार का ही लगा है। तो ब्लू स्टार काफ़ी बड़ी कंपनी है। उनका एक मोहन टी एड-, एडवानी जी हाँ, सेंट्रल scholarship प्रोग्राम जो बोलते हैं, ये पिचहत्तर हज़ार रुपये की ग्रांट देते हैं उन बच्चों को जो टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए हैं। इसमें अगर मैं बात करूं तो ये blue star foundation first year और सेकंड ईयर वाले वो स्टूडेंट जो किसी भी टेक्निकल कोर्स या नॉन टेक्निकल से भी हैं वो भी, लेकिन प्रायोरिटी मिलेगी टेक्निकल वालों को, तो यहाँ पर scholarship प्रोवाइड की जाती है। आइए एलिजिबिलिटी जानते हैं। देखो दो कैटेगरी है यहाँ पे, पहला है डिग्री वाले, दूसरा है डिप्लोमा वाले। तो डिग्री वालों की अगर मैं बात करूं तो कोई भी स्टूडेंट जो इंजीनियरिंग कर रहा है या आईटी से है या सीएस से है या एसटीएम फील्ड से है या सिविल इंजीनियरिंग से है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से है, वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उनके टेंथ और ट्वेल्थ में 80% मार्क्स होने चाहिए। अगर वो सेकंड ईयर में है अपनी ग्रेजुएशन के तो उनके फर्स्ट ईयर में 75% होने चाहिए और उनकी फैमिली इनकम 6 लाख हो एनुअल, उससे कम हो तो यहाँ पे आपका बेनिफिट रहेगा। पिचहत्तर हज़ार रुपये का बेनिफिट आपको मिलने वाला है या फिर आपकी फ़ीस का 50%, दोनों में से जो कम हो वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। This is the kind of great opportunity guys. इसको अप्लाई करने के लिए बस आपको अपने पेरेंट्स की इनकम सर्टिफिकेट, सैलरी स्लिप अगर कोई है, फॉर्म 16 अगर कोई है, बाकी आधार, पैन, ये सब चीज़ें चाहिएंगी। कॉलेज जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे हो, रेगुलर कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको आपका जो कार्ड होता है एडमिशन प्रोसेस, वो आपको दिखाना पड़ेगा। बस इसमें अप्लाई करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे आप यहाँ पे अप्लाई पे टैप करोगे, आपके सामने जो है एक पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पे अकाउंट बना लेना, साइन अप कर लेना, उसके बाद अकाउंट बना के यूज़र आईडी पासवर्ड से आप सारा फॉर्म सबमिट कर देना।
आधार कार्ड से स्टार्ट होगा फॉर्म, ठीक है। आधार कार्ड वेरिफिकेशन बहुत ज़रूरी होता है, उसके बाद ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। इसी के लिए सेकंड की बात करें तो डिप्लोमा वाले, जो बच्चे इन सभी फील्ड से डिप्लोमा कर रहे हैं वो यहाँ पर एलिजिबल है। इसकी अगर लास्ट डेट की बात करें तो 20 अगस्त इसकी लास्ट डेट है। 20 अगस्त तक आप अप्लाई कर सकते हैं, तो अभी टाइम भी बचा हुआ है। आप सभी लोग जो है फटाफट से जाके अप्लाई कर लीजिए, ठीक है, इस वाली पर्टिकुलर। और जो डिप्लोमा वाले हैं उनको यहाँ पर तीस हज़ार रुपये मिलेंगे या उनकी फ़ीस का पिचहत्तर परसेंट यहाँ पर जो भी कम हो वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। तो मैं आप सबके लिए एक अपॉर्चुनिटी में लेकर आया हूँ, जी हाँ, वो है COLLEGE VIDYA, एक ऐसी प्लेटफॉर्म, एक ऐसी वेबसाइट, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे अगर आप कोई ऑनलाइन कोर्स करने की सोच रहे हो after twelfth and after graduation, तो आपके मन में कई सवाल होंगे, जैसे अच्छा कॉलेज कैसे मिलेगा, ऑनलाइन फ्रॉड से कैसे बचें, या एक बेहतरीन कॉलेज जहाँ पर प्लेसमेंट भी हो, EMI का ऑप्शन मिल जाए, ये सारी सुविधा आपको यहाँ मिलेगी। क्योंकि इस प्लेटफॉर्म पे सौ से भी ज़्यादा government approved universities, online universities हैं, पाँच सौ से ज़्यादा काउंसलर्स एक्सपर्ट्स हैं। आपको बस यहाँ पे जाके अपने कोर्स को क्लिक करना है और उसके बाद आपको इनका ए आई मोड जो है ऑप्शन दिखाया कुछ यूनिवर्सिटीज़ के, आप थर्टी प्लस फैक्टर से दो मिनट के अंदर कंपेयर कर सकते हो डिफरेंट फैक्टर से, और चाहो तो डायरेक्ट एडिशन भी ले सकते हो। और यहाँ पे एक एडिशनल बेनिफिट ये है कि इनका एक सीवी सब्सिडी यहाँ पर मिल रही है दस हज़ार रुपये की। अगर आप इनके थ्रू जाकर एडिशन लेते हो तो दस हज़ार रुपये की सीवी सब्सिडी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो कैसे अप्लाई करना है पूरा प्रोसेस समझ लो, लिंक मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जी हाँ, COLLEGE VIDYA के होम पेज पर आप जाओगे तो बहुत सारे कोर्सेज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे ऑनलाइन एमबीए करना है तो पहले अपनी डिटेल फिलअप करनी होगी, फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ पे क्लिक करना होगा, एक ओटीपी आएगा, कुछ ऑप्शंस जो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। एंड लुक एट हेयर, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप अपने हिसाब से जाकर देख लीजिए, कंपेयर कर लीजिए, चाहो तो डायरेक्ट अप्लाई भी यहीं से ही कर सकते हो, ठीक है जी। तो बस ये आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी आ जाती है। ओके जी, ये आप चेक करिए। सबसे बड़ी बात है कि इनका एक placement support career booster program चल रहा है जिसकी वर्थ है सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन आपको मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट क्योंकि आपने फॉलो किया है accountingguruji को। तो जाओ लिंक डिस्क्रिप्शन में अपने लिए कंपेयर करो बेस्ट यूनिवर्सिटीज़। तो चलिए सेकंड Scholarship पे चलते हैं, जो Scholarship आ रही है पैनासोनिक कंपनी की तरफ से। ये भी एक काफ़ी बड़ी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स की कंपनी है, आप सभी जानते हो। इनके एलईडी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन और, और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि एसी, ये सब चीज़ें इनके प्रोवाइड किए जाते हैं। अब यहाँ पे पैनासोनिक रति करके एक Scholarship प्रोग्राम है 2024-25, इसमें जो भी टेक वाले स्टूडेंट हैं उनको ये जो है बेनिफिट यहाँ पर दिए जा रहा है। तो आइए जानते हैं इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशंस, और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप अगर एलिजिबल नहीं है तो आपके घर में कोई आपका भाई बहन है तो उसको आप शेयर कर सकते हैं। डेडलाइन इसकी 15 अगस्त है, टाइम कम है, देख लेना। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कोई भी B B tech, bachelor of engineering या बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी का कोई भी स्टूडेंट जो आईआईटी से पढ़ाई कर रहा है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। स्टूडेंट को ट्वेल्थ में फिफ्टी सेवेंटी फाइव परसेंट चाहिए और फैमिली इनकम एट लाख से कम हो, ठीक है। बाकी पैन इंडिया का हो, और कोई भी अप्लाई कर सकता है। इसमें Scholarship जो अमाउंट है वो सत्तर हज़ार दो सौ पचास हर साल मिलेगी चार साल के लिए, यानी कि लगभग तीन लाख रुपए से थोड़ा कम यहाँ पे आपको जो है Scholarship मिलने वाली है पूरे आपके डिग्री के ड्यूरेशन में। तो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है जी। तो अप्लाई का प्रोसेस आप अगेन समझ लो। यहाँ पे जाके बस आपको सबसे पहले यहाँ पे साइन अप करना है। साइन अप आपका लॉगिन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा एंड यहाँ पे आपका ये देखो सारी डिटेल्स आ चुकी है। इसमें आप स्टार्ट एप्लीकेशन पे जाकर अपनी डिटेल वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। और जैसे आप एलिजिबिलिटी पे जाएंगे, ओके करेंगे, तो आपके सामने जो ऑप्शंस है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। बस यहाँ से वेरीफाई करना होगा आधार को और उसके बाद आपका जो है वो, तो आधार आपका डिजी लॉकर से कनेक्ट होना चाहिए, अगर नहीं है तो उसे पहले कर लें तब अप्लाई करें। लास्ट वाली जो Scholarship है ये स्पेशल कैटेगरी के लिए है। जी हाँ, ये मुस्लिम स्टूडेंट्स के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन ने निकाली है, जो कि है, अगर मैं बात करें association of Muslim professionals, AMP बोलते हैं इसको, AMP scholarship fund. और ये जो है ऑल ओवर इंडिया से है। इसमें मिनिमम दस हज़ार रुपये से ज़्यादा आपको Scholarship मिलने वाली है, ठीक है। इसमें तीन सौ डिजर्विंग स्टूडेंट्स को लिया जाएगा, दस हज़ार रुपये इसमें यहाँ पर जो है दिए जाएंगे। कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप एक मुस्लिम होने चाहिए, बैकग्राउंड से ट्वेल्थ पास आउट हो कोई भी, ठीक है, और एलिजिबल हो ज़कात अकॉर्डिंग टू शरिया प्रिंसिपल्स जो हैं उनके हिसाब से। तो बस अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कुछ चीज़ें यहाँ पे दे रखी है उन्होंने कि आप किसी university या ए आई सी टी या I T I या I T C इस तरह से आप पढ़ाई कर रहे हो, बस इतना सब कुछ है। तो इसमें भी डॉक्यूमेंट वही है सब, आप अप्लाई करना चाहें तो इसमें अपने मुस्लिम स्टूडेंट जो है वो अप्लाई कर सकते हैं जो भी ट्वेल्थ पास आउट है। तो तीनों Scholarship मैंने आपको बता दी है। ऐसी मोर इन्फॉर्मेशन के लिए फॉलो कर लें और फटाफट जाएं अप्लाई कर लें ताकि देर ना हो जाए। और इसकी लास्ट डेट की भी बात करूं तो पंद्रह अगस्त इसकी भी लास्ट डेट है। तो दो Scholarship पंद्रह अगस्त को एक्सपायर हो रही है, एक Scholarship बीस अगस्त को। फटाफट जाए।